हेलो फ्रेंस वेल्गम बेक मैं यूटूब चेनल तो गाइस आज हम इस वीडियो में बनाएंगे यह वाली बेवी फ्रोग वह भी फुल घेरदार में और वह भी बहुती कम कपड़े में तो आपने अगर यह वाली फ्रोग बनाना सीखना है तो वीडियो को स्किप ना करते तो गाइस चलते हैं वीडियो की सुरुआत करते हैं यहाँ पर मैंने इस तरीकी का फेब्रिक लिया है फेब्रिक में बता देती हूं कि कौन-कौन सा फेब्रिक का आप जरूरत पड़ेगी यहाँ पर यह जिप लिए है जो पीछे हमें बेक पे लगानी है कोटन वाला सबस cowboy के प्ता है दो चौनिशता है से शुचे लिए उत ना हम पर कड कर लेंगे यहाँ इस से ज्यादा में इसको नहीं लिया ही यह चाहिए इसमें से हम चोली के लिए कट कर लेंगे तो यहांँवड़ की ली इची है उतना मिने यहांँ पर कट लिया है और यह दे की देखी दो पार्ट में मैंने इसको फोल्ड करटे व57 की पूल इस तरिके की बिचा दिया है और यह देखो ओपन सैड ली चारते में हैं मेरी तरफ में यहाँ पर folded side रखी है और उपर चेह में हमें इसा ध्यान रखना है अगर आपको chain लगानी है तो इस तरीके से आदा इंच एक्स्टा आपको नीचे का पाट छोड़ना ही छोड़ना है यानि चेहन के लिए आप एक्स्टा फेब्रिक पहले से ही निकाल ले इस नाप लेना है ना कि नीचे वाला जो एक्स्टा हमने रखा है उससे हमें नहीं नापना है इपर से हमें यहाँ यहां पर दो इंच यानि दो इंच के something हम यहां पर नेकी चुड़ाय लगानी है लेंथ आपको कितनी चीह बेबी के लिए उतना आप यहां पर लगा सकते मैं 4-4.5 इंच पर लेंड लगाई है यानि या हमारे देख सकते हो कि बेवी जैसे 4-5 साल का है तो इसमें कोई बेवी हेल्थ में होते हैं कोई दूबले पतले होते हैं तो आप उनके अकॉर्डिंग जितना आपका मार्जन है यहाँ पर उतना ही marking करें मैंने बेबी के according ही marking किया है अब यहाँ पर नेट की गूलाय लगा देंगे आर मोल पर भी हम यहाँ पर कम से कम हमें यहाँ से पाच इंच के जाड़े पाँ इंच के संप्टिंग आर मोल लेने तो मैंने यहाँ पर पॉने 5 पांच इंच में आपर मार्किंग करी है आर्मॉल के लिए अब इस तरीकी सी बॉक्स बना लेंगे और यहां पर भी हम आर्मॉल की गोलाए लगा देंगे इसमें कोई फ्रंट और बेक नहीं रहेगा क्योंकि जो हमारे बेबी का जो पार्ट होता है यानि की बेबी को जो सीना होता है वो कमर और चेस्ट बिल्कु बराबर ही होता है इसमें कोई मार्जन नहीं होता है अब यहां पर जो हमारा चेस्ट का पार्ट है उसका फॉर्थ पार्ट निकालना है तो चेस्ट हमारा 20 से 20 का फॉर्थ पार्ट निकालेंगी तो पांच इंच कमर भी हमारी उतनी है तो कमर भी हम उतना ही ले लेंगे और दो-दो इंच हम यहाँ पर मार्जिन का छोड़ देंगे तो यहाँ पर इस तरीके से मार्जिन पर निशा लगा देंगे अब जो हमारी लेनी हमें लेन्थ कितनी चीए कम्प्लीट हमारा यहाँ पर रहेगा साड़े दस इंच चोली का सम कि एए वहाला तो हो गया हमारा चोली वाला इससा अब hanno हमने हैं यहां पर bow six Mason pattern पने कट कर लिया है को ज़्या हमने सेंटर से हैल क्या यहां पर चोड़ चोड़े दो कट लगा देंगे दोनों पार्ट पर और य। हमारा फ्रॉंट वाला लिए इस तरीके से यह दो दो पार्ट है और गाइस आप देख सकते हैं यहां पर यह दो पार्ट रखें दोनों के दोनों और मैंने क्या नहीं किये यानि कि मैंने इसको चोकोर ही कट किया अभी गले की इनकी कोई यहां पर कटिंग नहीं किये बस ऐसे ही मैंने अपर जितना पर निकाल लिया है इसको हम बाद में रेडी करेंगे अब हम नीचे के घेरे की तयारी कर लेते हैं यानिकी नीचे घेरा कट करना है तो उसको भी सबसे पहले हमें कोटन वाले फेब्रिक पर ही कट करना और यह देखे में इस तरीके से समोसा सेप में यह आपर फोड करके कमर निचान लगाना है कमर हमारी 20 सी नीचाता करें रिदे बाद में दुजैंकल निकालेंगे अब हम उपर 10 इНच छोड़वे है क्योंकि चोली उतनी है रिया हमार हमारी रिदि काम्प्लीट फ्रोग की लिएंथ, विधोलेंपक लनिए रिदे कामर से निशान लगाते जाएंगे क्योंकि 10 इंच आपने निकाल दिया है चोली का और यहां पर 15 इंच बचा है तो 15 इंच में नीचे की तरफ निशान लगाना है 15 इंच में इसको फिक्स लिया है क्योंकि फोल्ड होके 14-14 रहे जाएगा तो नीचे से भी फोल्ड होगा उपर से अगर आप फोल्ड का पहले ही निकाल लेते हो तो इसमें आप थोड़ा चोटा कट करें इसको फेब्रिक से अब इससे थोड़ा बड़ा हमें कट करना है साटन वाला फेब्रिक तो इस तरीके से छोटा बड़ा रहे गाए जिया पर यह देखिए वह आपी दोबारा दूलिया को अब इहां पर यह बराबर कट चुका है और यह दी चार फैश्ड में है अब Łें इसको साटन वाले पर कट लिया है यह देखिए और मैं देखा देतेए उसमें कली जोईंक होगी और यह बराबर है यहने की नीचे से मैंने इसको थोड़ा एक्सटा कट कट यह इससे थोड़ा बड़ा रखा है यहाँ पर यह देखो दो जोइंट हैंगे तो इसके में यहाँ पर दो कलिया भी कट कर लिए दोनों की दोन साथ में और इस तरीके से आप जोड़ते भी इसको भी कंप्लेट कर लेंगे जब हम इसकी सिजाए करेंगे अब उसके बाद हमारी आती है नेट वाले फेब्रिक है क्योंकि नेट वाला फेब्रिक हमें सीधा ही कट करना है इसमें कोई उरेप में हमें कटना ही करना है तो हमें जो हमने साटन वाला फेब्रिक लिया है और कोटन वाला फेब्रिक लिया है उसी से हमें यहाँ पर इसको एक्स्टा कट करना है यानि उससे हमें थोड़ा बड़ा कट करना है वह 15 इंच पे कटके हैं मैं यहाँ पर 16-16 इंच पे निशान लगा रहे हूं क्योंकि यह पिक्स हमारा रहेगा नीचे से कोई फोल्डिंग नहीं करनी है यह नीचे ना तो इंट्रलोग करने ना इसमें पीकू होगी बस ऐसे ही अगर आपको पीको यह इंट्रलोग करने तो उसका एक्स्ट्रा मारजन आप पहले से इसमें एड कर ले तो 16 की जब आग आप उसमें 17 लगा सकते हैं जो हमारा बचावा फेब्रिक इसमें से हम स्लिफ्ट करेंगे तो यहां पर यह वाला चोली वाला घेरा हो गया और यह वाला हमारा नीचे का घेरा हो गया तो चोली वाला पाट को अब हमें यहां पर इस तरीकी से देखना है यह देखे सारी का यानि फ्रोक का सारा पाट हम साइनिंग वाली साइड नेट की तरफ रखी है यानि कि उपपर की तरफ रखी है इस तरीके से हैं तो आपको हम मैं से साटन वाले की साइनिंग उपपर की तरफ ही रखने हो कोटन वाले फेब्रिक को सबसे उपपर अब हम यहां पर गले पर सिलाय लगा देंगे दोनों की से cutting करनी है अब हलकल कि यह दो στο के helping में करना ye i0 को में अधर के तरह वह जात ना देंगे तो आप इस तरीके से ना जमाए मेने आहां पर अंदर से फोर्ड करना है से मेने फेलिंग किया है अब यहां पर हम गले से finishing की सिलाय लगा देंगे इस तकिसे इसको पलट कर अंदर की तरब अप एक वाली से पर हमें सिलाइ नहीं लगाने है हमें दूसरी वाली सिप लगाने हैं और सोल्डर पे गुम सिलाई कैसे लगाने चले मैं आपको दिखा देती हूँ सबसे पहले हमें नीचे का सोल्डर सीधा रखना है यानि कि दोनों सोल्डर के यहाँ पर इस तरीके से कोटन वाला फेब्रिक लेना है फिलाते हुए सिलाई से सिलाई हमें मिलाना है और यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे इसको सिलना ध्यान रखना है हमारा जिस सोल्डर का साइड है वैसे हमें यहाँ पर कोटन वाला फेब्रिक लेना है ऐसा नहीं कि दूसरी साइड का आप यहाँ पर कोटन वाला फेब्रिक यानि सोल्डर ले पापन करके हमें इसको सिलना है जब हम इसको फोल्ड करेंगे तो हमारी इसलाय अंदर की तरफ चली जाएगी और यहां पर यह देखिए अगर एक्स्ट्रा यहां पर कटिंगे तो मैं इसकी कटिंग कर देती हूं दोनों सैट पे और यहाँ पर यह देखे अच्छा से अंदर की तरप आप देख सकते हैं तो यहाँ अब आपर यहाँ पर यह देख सकते हैं 256 एंब हम यह पर सादुरी सैट से इसको चिपका देंगे चाहे तो आप यह आपर कच्छी सलाय कर सकते है तो पूरी सेर्ट से मैं यहाँ पर यह देखे चारो तरब से मैं इस पर अफिन से लगानी है तो यहाँ पर जो मैंने सेंटर पर कट लगाया था उसी का ध्यान रखना है हमें इस तरिके से वापिस फोल्ड करना है य Changee कट को हमें बिलाना है और यहाँ से इसके दो पाट करने है बीच में से से चकर यहाँ से कट कर्थे हुए तो हमすकी कटии सरा घ्याइक करेंगे ठेंगे दो ऊष्यूंब और इस लिगकें से बाप करेंगे इस तरी के से दोनों पट्टियों काम हम अंदर की तरफ करेंगे और फिर ऊपर से इस तरी के से यह अधिए यह तरी के से यह सेट हो जाएगा अब उब finns उसirie तो यह यह सिलाय यह न पर भलत यह देखि आट हो चुकी है यानि की ऊपर आमारे Charmented लेख Thank, मोरी बनानी है तो इसके लिए मैंने याँ पर साटन वाले ये दो पट्टियां कट कर ली है आप देख सकते हैं चोड़ा एक कितनी रखनी आपको उतना रख सकते हैं मिने अपने अकोडिंग रखी है तो यहाँ पर इस तरीके से रहेगा स्लिष की लेंद मैंने पूरी कट कर है और पट्टियों की लंबाई में दिखा देती है आपको यहाँ पर साड़े ग्यारा इंच है गोलाई हम लेंगे तो यहाँ पर साड़े दस इंच यानि की आट इंच या नो इंच के सम्तिंग रहेगी और एक्ष्टा मारजन रहेगा अब यहाँ पर एक स्लिष को लेना ह इससे है के इसलेट बारा में आफ गूलनी पड़तीर तिसली तरह को में रहें तो पर बरभर से रहें हैं और अंदर के तरफ में इसको फड़ करेंगे और यहां सेट करने में के इसलेड़ महुं रहें म Pourquoi आटरं रहें यहां पर फ्रेश करने के बाद आची से सेट हुजाएगा अब यहां पर हमें चोली वाली इससे पर अटेच करना है तो जो हमारा सेंटर का पॉइंट यहां पर कट किया था याने सेंटर पर हमने हलका सान नोचेस लगाया तो वहां से हमें सोल्डर पर रखते वे और यहां पर चारों तरफ से हमें गेदर्स बना लेना है यह देखिए और फिर दूसरी वाली साइट से भी हमें इसी तरीके से गेदर्स बनाने हैं और यहां पर सेट करना है तो यहां पर यह देखिए अभी इस तरी किसी यहां पर आगे की तरफ हमें डिजाइन बनानी है तो यहां पर मैंने साटन वाला फेब्रिक को अपिस लिया है तोड़ा सा मैंने अंदर की तरफ इसको फोड किया है इस तरीके से आप ध्यान से देखें मैं किस तरीके से डिजाइन बना रहे हैं फिर एक प्लेट उठान दूसरे प्लेट उठाने और इसके उपर रखना है ध्यान रखना है अंदर की तरफ ज्यादा फेबरिक लेना है ताकि प्लेट हमारी बड़ी बनकर तयार हो अब इससे पास से छे प्लेट में यहां पर बना लिए और अच्छे से आइरन कर लेंगे और यहां पर यह देखें ह कर लेंगे और यहां पर कल पर से फोड़े और यहां पर जरुड़ ने कर लेंगे यानि कि जो चोली वाल ऐसा जोइंट हो वैसे इस पर जोइंट कर लेंगे तो यह पर यह देखी मैं इसको सेंटर पर सिलाय लगा दिये है और अग्सता पत्ती का जो मलब अग्सता पार्ट है उसको भी कटकर ले हो नीचे से भी आप फिनिसिंग देख सकते हो यानि कि मैंने हर एक प्रटट पर हर एक प्लेट पर इस तरिके सह ची लगा ऐ ताकर哦ppen ना हो पेनने के बाद और libro कषे निकाल ला रहे लिए पीछे हमने यहां पर फिर्बरे की बांध़री को निकाला लखने सेट कर लिए और निचे हमें यहां पर इस तरिके से इतना margin छोड़ना है यानि कि जो में लगानी है कमर वाला इससा में यहापर थोड़ा margin छोड़ना है उसके बाद इनको attach करना है नीचे से हमारा क्योंकि गेहरा sulla Yessas कि दोगा उसमें छलना जाया या नीचे दोड़ना है अब हमें इस तरीके से हमारे स्लीवरें कि यहाओ लगा दो तो banana पन छोड़ने है अब हमने यहाँ पर जो नीचे वाला घेरा था उसको भी हमने यहाँ पर complete करना है तो हमें क्या करना है जो चोली की हमारी कमर कितनी आ रही है उतना हमें इसको नाप लेना है पहले उसके बाद हमें घेरे को complete करना है यानि कि घेरे की कमर को उतना ही रखना है इसमें हलके से चुन्नत भी आप डाल सकते हैं अगर आपका घेरा चोटा है बस बिल्कुल आपको घेरा चोटा नहीं रखना है अगर चोटा हो गया और आप फिर से कमर कट करोगे तो आपका नीचे का जो फेबरिक है वह बिल्कुल छोटा हो जागा हो यानि कि लेंद छोटी हो जाती है तो अब इस पर हम कट करेंगे तो इस पर भी चुनट डाल देंगे तो यहां पर यह देखिए बिल्कुल सेट हो गया है हमारा इस तरीके से दोनों पाट को टेच कर दिया और नीचे से भी मैंने इसको फोल्ड कर दिया है तो इसी तरीके इसको फोल्ड कर लेना ह और यह देखे हमारा नीचे वाला घेरा कम्टेट हो गया अब हम यहां पर पट्या कट की थी उपर वाले नेट की तो नेट की मेंने सारी पट्यों को यहां पर जोइंट के लिया यानि बिल्कु सरकल में इसको जोइंट किया है इसमें हमें एक सुई धागा लेना है और उतना नहीं लेना है आपको नेर तो अमारे साथ से आप मिटर हो गई ये तो इतना हमें धागा नहीं लेना है बस हमें इतना हमारे कमर के to setaset है यहां पर लेना है और इस तर्यके से में जिसा कच्छा ठाका लगाते हैं व्यसके यहां पर put borrowed connect जहें यहां पर पूरी पर इसे गेदर्स लेते हों यहां पर इसको complete करने तो यह पर देखिए visible यहां पर झुनत ढाल दिया है यहां पर इसको ब Ndo is commit to a बराबर से चुनट डालते जाएंगे इस तरीके से और फिर हम यहाब कमर की से कि यहां से इसको जोइंट कर देंगे तो हम यहाँ पर सबसर्पे ध्यार रखना है कि यहां साटन वाला फेब्रिक नीचे ही और साटन वाला नीचे रखनाए अब यहाँ पर यह देखिए मैंने इसको जोइंट कर दिया है उपर से सात हीPhone 13 चाहिए नोफ हुझ्убли पैसनी हाँ वाली की caracter दिया है अभी तो इसमें थोड़ा और डिजाइन करना बाकी है तो यहाँ पर हमें इस तरीकी का बोब बना कर तयार करना है तो बोब के लिए मैंने यहाँ पर यह देखे दोनों फेब्रिक के हैं आपर जोइंट करके और आइरन से सेट कर लिए और इस तरीके से रखते हुए यहाँ पर इसको stitch करना है और इसके बाद में हम यहाँ पर सेंटर बे जो चिलाई हमने लगा है यहाँ पर इसको attach करना है तो यहाँ पर यह देखिए मैंने बो बना कर तयार कर लिया है तो आपको वीडियो में स्टेप बाइसे आसानी से ऐसी बेवी फ्रोंग बना कर सीख सकते हो यानि कि मार्केट जैसी वेवी फ्रोंग गर बे या अपने बेवी के लिए तियार कर सकते हो इसप्रोग घ्रोग को , don't go to a dress還 लुप मैं आपको दिखा देती। कितना प्रेटी ओर इसका फाइनल लुक यह मेरे तो मन दो ebenfalls से। तो मैंना आपकी हैनिक है कि मैं बहुत बढ़ू हो रही यह पुह ही बहुत चोचेती हैं। और फाइनल लुक में आपको और दिखा देती है उसका बेबी के वेर करने के बाद यह देखे गाइस फाइनल लुक इसको पहनने के माद बिल्कुल भी नहीं लग रही होगी कि यह आपने इस्टीच की यह खुद सही यानि की खुद ने मनाई है तो वीडियो कैसा लगा किन सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा ताकि मेरी नेक्स वीडियो को नोटिफिकेशन आप लोगो को सब सब ले मिल सकें तो मिलते हैं नेक्स टाइम में एक नहीं यूसफूल वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई एंड थैंक्स पूर वाचिंग माई वीडियो कि टूंए टूंएग क कि वीडियो के लिए च्पंएट लेकें की देघंभीयो गूंएब बाई एंड एंड और लेगम में यहाद गषए वाटियो चर्तूंन ले दूंएग गएफ टूंएविसमें यूसएब खूंएब टूंएब भार च